इस्टुडेंट आज हम लग पढ़ेंगे आलेक, कलम लग पढ़े थे रिपोर्ट, यहां आप लोगों के प्रस्ट में बहुत सारे चीज आएंगे, जिसे आलेक किसे कहते हैं, आलेक कोई एक सब्जेक्ट दे दिया जाएगा, जिसे निबंद होता है, उसी तरह से आलेक भी ह होता है, लेकिन निबंद और आलेक में अंदर क्या है, निबंद में किसी भी चीज को बहुत विस्तार से लिखा जाता है, और आलेक जो होता है, वो संचेप में लिखा जाता है, लेकिन उसकी जो सब्जेक्ट होना चाहिए, जो विसर होना चाहिए, जिसके उपर हम उसको उसकी जो लिखने वाले को उसकी जानकारी पूर्ण रूप से होनी चाहिए आलेक को किसी भी जैसे कोई विसय होता है जैसे बोल देगा धार्मिक समवात की आउशकता यह एक विसय इस पर आलेक लिखिए तो कहते हैं कि एक आलेक लिखने के लिए उसके बहुत सारे गुन भी होने चाहिए अब गुन क्या है तो कि यह गुन है इसमें पहरा गुन है एक अच्छा आलेक नवीनता और ताजगी से संपन होना चाहिए असमें क्या है कि जो विसय एक न evaluation है वह उसमेंए नया पन हो और उसमें आई से पढ़ने से एसा मसूस हो जिसे कि भ्यक्ति को लगे जब जी जम पढ रहे है यह वह बहुत से हमारे मैंने उसको पढ़ करके हमारा मन पर प्रसंचित हो रहा है बंडर दूसरा ऐसके तो इसको पढ़ने के़िए लोगों को इच्छा सकती उत्पन करें мें जिग्क्राइं करने कि एक सकती होनी चाहिए, can encourage उसके अदर है Dziękuję तो सुरुवात जब हम किसी चीज को लिखते हैं तो उसे हमें इंट्रेस्टिंग बनाना उसे रुची जिसमें की पढ़कर के पाठक को रुची लगे पाठक गन को तीसरा बात है कि विचार उसके इतने स्वष्ट तथा बेबाक होने चाहिए कि पाठक उन्हें पढ़ता चल मतलब कहीं पर भी प्रिष्ट भासा का प्रियोग ना हो हम साधरन सीधे सब्दों में प्रियोग करें जिससे की पढ़ने वाले को उसमें रुची हो और वो उसे पढ़ता चला जाए यह ऐसा नहीं हो कि हम थोड़ा सा पढ़ें और उसके बाद हमारा मन ऊप गया तो उसको पढ़ने में अच्छा नहीं लगेगा और फिर वो उसे पढ़ेगा नहीं कि भासा जो है वह अत्यांतर शरल सुगम तथा प्रभावी होनी चाहिए प्रभाव छोड़ना चाहिए कि कि किसी भी चीज़ कोई-कोई हम देखते हैं कि न्यूज जो रहता है जब हम पढ़ते है न्यूज पेपर या कुछी भी पत्रिकाप उठाते हैं पढ़ने के लिए तो किसी चीज़ को जब हम पढ़ते हैं तो ऐसा कहते हैं ना कि बहुत इंट्रेस्टिंग यह जो बात लिखी है वह बहुत इंट्रेस्टिंग है और उसे हमें छोड़ने का मन नहीं करता हम उसे ऐ आगे से आगे उसके जानने की एक इच्छा सक्ती होती है तुम देखोगे कि जितने भी उपन्यासकार लोग होते हैं वो उपन्यास में कितने घटनाओं का जिक्र करते हैं लेकिन क्या होता है वो एक घटना के बाद तुरंत दूसरी घटना का जिक्र करते हैं जिससे कि उन मैं लगता है तक आगे क्या होगा इस के आगे क्या है इस चीज्र को अबर पढ़ते यह पड़ते च्झाएल कर आदे अधिय। मैं। लेकिन क्या होता है उसे एक बार में मतलब लगतार अगर 5 गंटे बैठेकHH बड़े पढ़ सकता है जिसकी कि बढ़ने की जो कला है पढ़ने की सकती जो है वो काफी उची होती है जा उसके छमता होती है उतनी जितना देर बैठने की छमता हो कि बैठ करके हम पढ़ सकता है तो भासा जो है वो हमेशा अलेक की जो है वो इसनम सरल सुभम होनी चाहिए जि प्रभाव भी छोड़ सकते हैं एक ही बात को बार बार दोराना नहीं चाहिए कभी कभी लोग हम देखते हैं कोई भी नाटक हो चाहे कुछी कोई अपना भासन दे रहा है चाहे कुछ भी बोल रहा है तो कभी कभी हम देखते हैं कि वह एक ही बात को बार बार रिपीट करता है तो इसरा क्या होता है कि पाठक ही चीज को बार बार लिखा रिखा जया है इसलिए एक बात को बार बार रिपिट नहीं करनी है जो राना नहीं है छटा पोइंट है आलेक में विचार होते हैं कथा नहीं कथा कहते हैं कहानी कहानी तो बहुत लंबी चोड़ी होती है लेकिन आलेक क्या है आलेक है कि विचार को प्रस्तूत करता है आलेक में जितना विचार होता है कि वो विचार को उसको सठीक बना करके उसको पेस किया जाता है और अंतिम में इसका गुन है कि आलेक ज्वलन्त मुद्धों प्रसीद्य विशयों महतोपून व्यक्तियों चरित्रों तथा औसरों पर लिखे जाते हैं